नमस्कार दोस्वों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शिबी को बता दें कि अब आप शिबी के जुनकाल में आने वाले दस दिनों का शमय बहुती अच्छा और बहुती महत्पुन शमय शावित होने वाले हैं जिहां दोस्तों यश में आपके घर खुश्यों की लहर दोड़ने वाली है और आपके शत्रु के घर गम की नदियां बहने वाली है यानि कि दोस्तों अब आपके जुनकाल में शत्रु का विनाश होना तै हो चुका है जिहां दोस्तों और इसके उपरांती आप शबी की जु जुनकाल में जितने कारी होई जितनी भी आपने खुशकवरी है लेगन कोई शमे के बाद आपके गम में बदल जाती है और दोस्वं आप इन शबी बातों को कहीं न गई नदर अज कर देते हैं। ये हमारी किश्मत में ही नहीं लिखा था लेकिन दोस्तों हम आप शुभी को बता दें कि हर बार किश्मत का लिखा नहीं होता है कुछ दोस्तों व्यक्ति के कर्म भी होते हैं जिन से उनके जुनकाल के शारे शुभी अशुभ में बदल जाते हैं जिया दोस्तों कहने का तात् को ना रखके जुनकाल को आई उगार ऐसा में कि धुषी मलति है जब आपको कोई शफलता मिलती है जरूर है ऑप को एक यह कार्य कर देते हैं जिनसे डुसके आपके हाथ आख में खूष हो जाते हैं और दोस्तों आप ही पराजित होते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शीवी को बता दें कि अब निराश होने की अवशकता नहीं है अब आपको चिंता करने की अवशकता नहीं है कि दोस्तों आने वाले दस दिनों में आपको कौन कौन शी विश्यज बातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्तों फिर से आप शत्रु के जाल में ना फशे और फिर से आप शत्रु के उपर अपने जीत का जंडा गार्ड शकें जहां दोस्तों बहुत ही खाज वीडियो है गरों की गोचर पर निमित ह जो कि दोस्तों आप शिवे की जुनकाल के लिए शब से ज़दा महत्पून शाविद होंगे अगर आप इस वीडियो को अंते तक देख लेंगे तो दोस्तों हम इस बात की गैरेंटी देते हैं या आपकी जुनकाल में आपको जो शफलता मिल नहीं है गले दस दुनों में दोस्तों वो मिलकर ही रहेंगी और आने वाले शवे में आपको शत्रू भी प्रेशान नहीं करने वाले हैं जी हां दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शर्व पर्थन दोस्तों जो भी बगवान शनीदेव के शच्चे भक्ते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंड बोक्ष में सच्चे मन सच्चे हिर्दे भावशे जैशनी महराज जरूर लिखेगा दोस्तों कर्मों के दाता भगवान शुन्दी वाप शिवी के जुनकाल में आपके घर परिवार में हमेशा पर दिश्टी रखेंगे जिया दोस्तों यहीं शुरुआत करते एक बहुती अच्ची और मेहत्पून ग्यांशीर जगी दोस्तों आप शिवी के जुनकाल के लिए पहुत ही ज्यादा आविश्य होंकि इन्हें जालनेंगे जिस्धिर आप शिवी के जियुनकाल में चार चान लग जाएंगी नियुकाधी दोस्तों यह तो लगा ही रहेगा जिवन में अगर एक जेशे इस्तिती शदा बनी रहे तो जीवन मुश्गिर हो जाएगा एक पल कोई जन्म ले रहा है खुश्या मना रहा है तो इशी पल कोई किशी की अर्थी उट रही है दुख मनाए जा रहा है माहौल गमगीन है कहीं कोई शुहागन बन रही है तो कहीं किशी का सुहाग उजड़ रहा है इन सब पलों में व्यक्ति को भावनों में ना बही तो कोई बात है यहोदियों में एक कथा कही जाती है कि यहोबा भगवान को क्या पशंद है और क्या नापशंद है कथा में आता है कि यहोबा को घमंट से चड़ी आखें गलत मार्ग पर चलने वाली पाउं किशी का हक छिने का हाथ और जूठी गवाई देती जीब पशंद नहीं है जिया दोसों ये भगवान को शारी जिजे नापशंद है उसको शद्गमार पर चलने वाली पाउं शेवावा शयुक करते हुए हांत मदुरुवा हितकारी वानी बोलती जीब उल्लास उत्सास से भरा हुआ हिर्दे शांत मत्सिक चेहरे पर्मप्रशंता के भाव और होठों पर मुश्कान पशंद है लेकिन ये शब बड़ी महंगी और महंगी चीजों के लिए किमत चुकानी पड़ती है ये किताबों में पढ़ने शी या खाली पीली कहने शुनने शी नहीं आ जाएगा ये आएगी किछी ज्यानी ध्यानी के शंग रहने शी उनको पने शंग करने शी-्षद्ग्रंथों का अध्यन करने शी-षदसंग में जानशजी-मानव जनम मिलना शोभाग्य और शचद्गुरू मिलना परम शोभाग्य की बात है जीवन में अगर शंत है तो फिर शदाही बशंत है जी हम दोस्व तो दोस्वों आज का यह ज्यान अगर आपको शमल में आई हो अगर आप इनमें शचाई देखें हैं तो दोस्वों वीडियो को एक प्यारा से लाइक जरूर ही किजिएगा और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लेक दें जैश रिकिशना राधी राधी तो आई दोस्वों से क शाद बात करते हैं कि आने वाली दस दिनों का जो आपका श्यम्य होगा इनमें कौन-कौन शी बड़ी खुशकबरियां आपको मिलने वाली है शादी दोस्वों कौन-कौन शी विश्यस बातों का आपको ध्यान रखना है दोस्वों इन शभी के बारे में जानेंगे बहुत गहरी तरीके शे तो दोस्तों अंत तक ध्याश दिखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार शे दोस्तों आपका अपने व्यक्तितु और रहन्शन के प्रती अधिक सजग रहना मित्रों और श्रयेगों के बीच आकर्शन का कारण बनेगा शमाज में भी अगर आपकी शावधनी को रिकर बात करें तो दोस्तों यह शमाई धन से समझेत किसी भी परकार के लेंद देन में शावधनी रखें शाथी धोका आउशकता है दोस्तों और आप किशी आर्थिक परिशानी में भी इससे उलज जाएंगे भूमिशमंदी जो भी ख्रयत होना आपको अपने ही अंदर नाकार्थ मुता भी दिखा शकता है दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों को बदलने का जिद और किशी भी रिलेसंसिप को खराब होने के लिए दूसरों को जमेदार ठाराना आपको पीरिवेक्तियों से दूर कर रहा है दोस्तों ख परस्तिती जो है आपके पक्ष में कार कर रहे हैं दोस्तों बच्चों की किलकारी शुमंदी कोई सुप सुचना भी यश्में घर में मिल सकता है जिससे उच्छा भरा महौल भी रहेगा शाथी दोस्तों किसी अटके हुए काम को पुरा करने में भी यश्में आप सक्चम र लखें खुद पर ही और फिर सभी गत्यों को आप अपने तरीके से समालें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांदोस्तों यश्में आपके लिए कठीन लग रही है उतनी कठना यहां आपके जोन में नहीं है केवल आपके विचारों द्वारा आप जो है खुद को त के नविक्रा नत्वा रख रकाव शमंदी यह जनाओं पर विचार विवस हो सकता है किसी समाजी करतिद्यों में अभी आपका महत्पून योगदान होने से आपका मान समान भी यह बढ़ने वाला है इसको प्रांदोस्तों अगर घर या फिर वहान शमंदी खरिदारी की यह जनाओं बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है इसको प्रांदोस्तों यह प्रांदो कभी कभी आपके विचारों में वहम या फिर संकिनता जैसी नकात्मक बातें आपके परिवार के लोगों के लिए प्रिशानी का कारण बढ़ सकती है तो द दोस्तों आपको अपनी गलती सुधारने का आउसर भी यह प्राप्त होगा इसलिए दोस्तों अपने दवरा हुए कामों को जो भी गलत काम थे आपके यह ठीक करने के आपको सिच करते रहें नई काम की शुरुआत करने के लिए यह जो शमय है आपके लिए उतना ठीक नही सकता है तथा बच्चों की भी उत्तम विचारों की वज़े से उनकी सहारना होगी भूमिशमंदी कारियों में भी अगर की निवेश करने की आप प्लानिंग कर रहे हैं तो दोस्तों यह जो आपकर शवाव के लिए प्रिशानी का कारण भी बच्रकता है यह अवर्ग बेकार की गत्युद्यों में शमय नश्ट ना करके अपने केरियर शमंदी युजनाओं पर ध्यान फोकस करें इसलिए आपके भुष्ष के लिए बहतर होंगे इसको प्रांत दोस्तों यह जो आपके लिए कामों के बारे में दूसरों के दौरा मिलने की अपिक्षा रखना आपके लिए तकलित दायक हो रहा है इसलिए दोस्तों अपना काम करते रहें और बड़ा यह प्राप्त करने की सोच रखकर आगे बढ़े दोस्तों आपको आपके अंदर की सच्चाई और काम के परतिर निश्टा को आगे बढ़ना चाहिए इस का बन रही है रिडेल की अपेक्षा होल सेल कारे ज्यादा शबल रहेंगे यह में ऑफिस का महल जो है बहुत शांती पूर्ण रहेगा इसको प्राहन दोस्तों आपके के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि यह में कारी छेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत मह कर सकती है इसको प्राहन दोस्तों यह में आपके केरे के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि वाईशाय की इस्तितियां धीरे जीरे बहतर होंगी थोड़ी सी परिशानी आएंगी प्रतु शावधनी रखने से आपके कारे निर्विग ने पूरे हो जाएंगे दोस्तों कारे स्तिल पर इस टाप की गतिदियों पर ध्यान देना भी आपके लिए जरूरी होगा इसको प्रान दोस्तों यह श्मय आपके केरेट के लिए जिसमय होंगे आपके वाईशाय के लिए जिसमय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि बिजनस में अपने लक्ष की क अधिक बहतर बनाने में आपको ध्यान देना चाहिए दोस्तों कोई महत्पुन ओडर भी आपको मिलने की शमाना बन रही है यह मार्केटिंग और शंपरक्षूत्रों को और अधिक मजूद करने का समय होगा दोस्तों आपको बदा दें कि यह शंपरक्षूत्र आपके भुष समय निकाले इसको प्रांतों समय के लिए समय होगे अपके प्रैम जीवन के लिए समय होगए दोस्तों आपको बता दें कि जीवन साहते के शात उचित-तालमिल भीठा कर रखने के लिए आपको शयूग आवश्यक है विवातर शमन्नोंत से दूरी बना कर रें यह आपके यसमें लव लाइफ के लिए बैतर होंगी इसको प्रांदोस्तों यसमें आपके लव लाइफ के लिए समय होंगी आपको बता दें कि पारिवरे गवातावरन शुक्माई बना रहेगा तथा घर के 26 अदर्स हापस में प्रफुलित भी तथा खुश रहेंगे इसको प्रांदोस्तों यसमें आपके लव लाइफ के लिए समय होंगी दोस्तों आपको बता दें कि पती पदली दोनों ही वैस्ता की वज़र्षी घर पर शुमई नहीं देपाएंगी प्रंतु घर का महौल जो एक खुश नमा बना रहेगा किशी भी परकार की चिंता ना करे इसको प्रांदोस्तों यसमेंगर आपकी स्वास्त याने सहत को लेकर बात करें तो दोस्तों अत्यदीक काम के वज़ से आपका जो शौभा हो है उनमें चिरचिरा प्हन हो शकता है दोस्तों मेट्रेशन या फिर योगा करना यश में आपके शमस्या का उचीत निवारन होगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्रांदोस्तों यश में आपके स्वास लिशन होंगे आपको बता दें लप्रवाय ना करें तथा ऊची दिलाच यह समय जरूर ले। प्रैंतोस्तो वीद्धैस में आपके स्वास्त के लीज talk तेक होगा किसी प्रकार की चींदार ना करें प्रमेख और इन सबी चीजों का ध्यां् जरूर रखें यह आपके शुआत के लिए